Hello friends, welcome back to our channel. तो आज मैं आपके साथ जो लेटेस्ट ट्रेंड में Aliya cut kurti चल रही है उसकी cutting stitching बताऊंगी। तो यहाँ पे मैंने कॉटन फैब्रिक लिया है, ये कैमरिक कॉटन है। समर्स के लिए बेस्ट होता है ये फैब्रिक, इसलिए मैंने ये फैब्रिक लिया है। तो यहाँ पे मैंने मैरून कलर और दो कंट्रास्ट में बना रही हूँ, तो मैंने मैरून कलर लिया है। ये एक मीटर फैब्रिक है। यहाँ देखिए, ये इस तरह का काफ़ी हल्का कॉटन होता है और बहुत ही सूटेबल होता है बॉडी के लिए। तो ये मैंने लिया है और ये लाइनिंग लिया है मैंने यहाँ पे एक मीटर। तो इस तरीके से आपको पहले डबल फोल्ड लाइनिंग को बिछाना है। इस तरीके से जितनी आपको चौड़ाई चाहिए, आप अपने चेस्ट के वन फोर्थ में मार्जिन ऐड करके चौड़ाई ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं जो चौड़ाई ले रही हूँ वो मैं ले रही हूँ बारह इंच और इस तरीके से आपको जो है फोल्ड करके ले लेना है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो चौड़ाई है वो मैंने ली है बारह इंच और लेंथ जो है वो मैं ले रही हूँ पंद्रह इंच। पूरी पूरी लेंथ आप पंद्रह इंच यहाँ पे ले लीजिए। यहाँ पे मैंने लेंथ को वन इंच अप डाउन लिया है ताकि हम जो फ्रंट वाला हमारा पोर्शन है उसके लिए हमने थोड़ी लेंथ को बड़ी रखनी है। तो यहाँ देखिए, ऊपर वाला हमारा लेंथ जो बैक पार्ट का है वो पंद्रह है और फ्रंट पार्ट का सोलह है। अब हम शोल्डर्स की cutting कर लेंगे। यहाँ पे लिया मैंने सात इंच और आर्म होल भी मैंने यहाँ पे साढ़े सात इंच लिया है। और इस तरीके से जो है ये आपकी फिटिंग है, जो आपकी फिटिंग है उसमें मैंने यहाँ पे दो इंच मार्जिन ऐड करते हुए यहाँ पर कट कर लेना है। तो इस तरीके से पहले आपको बॉडी पार्ट को कट कर लेना है। लाइनिंग फैब्रिक पे यहाँ पे मैं कट कर रही हूँ। उसके बाद अब हम जो है इसमें अलग-अलग कर लेंगे इसको। अलग-अलग करने के बाद मैं यहाँ पर नेक ड्रॉ करूँगी। आर्म होल की छटाई का निशान लगा लिया और नेक जो है मैंने यहाँ पे लिया है वो लिया है साढ़े तीन इंच और गहराई मैं ले रही हूँ नौ इंच, क्योंकि ये Aliya cut है तो काफ़ी डीप नेक जाता है। तो इस तरीके से आप आठ या नौ इंच ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा डीप रखना है तो आप नौ इंच लीजिए। यहाँ पे मैं ले रही हूँ आठ इंच क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा डीप नहीं करूँगी, प्लस साइज़ kurti है इसलिए। अब इस तरीके से आप अगर पतले हैं तो आप डायरेक्टली इसको कॉर्नर मिला सकते हैं, लेकिन क्योंकि हेल्दी पर्सन का है तो इसलिए यहाँ पे मैंने दो इंच ऐड करके उसके बाद इसको जो है इस तरीके से मिला लिया। तो यहाँ पर देखिए, ये जो हमको ब्रेस्ट वाला पार्ट होता है उसके लिए हमको जो है फैब्रिक चाहिए होता है। तो इस तरीके से मैंने यहाँ पे इसको कट कर लिया, नेक लाइन को भी कट कर लिया और ये जो है हमने आर्म होल को भी कट कर लिया। तो ये हमारा जो है फ्रंट का पोर्शन तैयार हो गया।
सेंटर से भी हम इसे कट करके अलग कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से। अब जो है हमें बैक पार्ट लेना है। बैक पार्ट में आपको डीप जितना गला चाहिए आप उतना रख सकते हैं। तो यहाँ पे चौड़ाई मैंने ली है साढ़े तीन इंच और डीपनेस मैं ज़्यादा नहीं ले रही हूँ, मैं kurti स्टाइल में ले रही हूँ तो मैंने यहाँ पे साढ़े तीन इंच ही डीपनेस ली है। उसके बाद आपको इसे कट कर लेना है। इस तरीके से आपको इसे कट कर लेना है। ये हमारा फ्रंट और बैक दोनों पार्ट जो है कट हो गया है। अब हम इसको रख के अपने जो हमारा कॉटन फैब्रिक है मरून वाला, उस पर हमको इसे रखना है और इसको कट कर लेना है। तो पहले डबल फोल्ड में मैंने यहाँ पे फैब्रिक को फोल्ड किया, बिछा लिया। उसके बाद हम इसको इस तरीके से सेट कर लेंगे जहाँ हमारा अच्छे से ये फैब्रिक सेट हो जाता है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं जो है एडजस्ट करके सेट कर लेती हूँ। इस तरीके से अच्छे से आपको इसे सेट कर लेना है, क्योंकि स्लीव्स भी मैंने इसी फैब्रिक में निकालनी है, इसलिए इसको अच्छे से आपको इस तरीके से सेट कर देना है। फोर्टी साइज़ का मैं यहाँ पे ये kurti बना रही हूँ। फोर्टी फोर्टी टू साइज़ जो है इजीली इसको वियर कर सकता है। ये देखिए इस तरीके से आपको जो है अच्छे से कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। तो यहाँ देखिए ये हमारा जो है बॉडी का फ्रंट पार्ट कट हो गया और ये हमारा बैक पार्ट कट हो गया। ये दोनों ही पार्ट हमने कट कर लिए हैं। अब जो हमारा बचा हुआ मरून फैब्रिक है उसमें हम स्लीव्स की भी cutting कर लेंगे। तो यहाँ पर जो है हमने फैब्रिक को इस तरीके से लेना है और इसको लेंथ में आपको जो है फोल्ड करना है, फोर फोल्ड। ये देखिए इस तरीके से देखिए यहाँ पे लेंथ आ रही है ट्वेंटी वन हमारी और ये आ रही है उन्नीस इंच। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको फोल्ड करूँगी। ये देखिए साढ़े नौ इंच। अब जो है हमको इसे यहाँ से तीन इंच माइनस करते हुए अपनी स्लीव्स की cutting कर लेनी है। मोहरी ले रही हूँ मैं यहाँ पे, जो हमारा मार्जिन है उससे दो इंच एक्स्ट्रा। इस तरीके से जो है हमको इसे कट कर लेना है। अब हमारी स्लीव्स भी कट के रेडी हो गई है। देखिए अब हम इसमें छटाई का निशान लगा लेंगे। छटाई हमारी हाफ साइड होती है, तो इधर खोल करके हम बाजू को स्लीव्स को फैला के इस तरीके से हाफ साइड की छटाई कर लेंगे। ये देखिए यहाँ पे हमने इसको कर लिया।
अब जो है हम घेर का भी पोर्शन कट कर लेते हैं। तो घेर के लिए मैंने यहाँ पे लिया है, वो मैंने ढाई मीटर फैब्रिक लिया है। मुझे फ्लेयर चाहिए इसलिए मैंने यहाँ पे ढाई मीटर फैब्रिक लिया है। अब आप इसको जो है लेंथ मैंने पूरी ली है क्योंकि ये kurti लंबी अच्छी लगती है, तो आपको जितनी लेंथ चाहिए आप उतनी लेंथ ले सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने लेंथ जो है फोर्टी टू इंच लिया है और पंद्रह इंच हमारा ऐड हो जाएगा बॉडी में, तो लगभग हमको पचास इंच लेंथ चाहिए। तो इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया दोनों साइड से हाफ हाफ इंच। अब आपको इसको देखिए प्लेट्स बनानी होती है, इसमें हमको प्लेट्स बना के उस पर ऐड करना होता है। तो ये दो घेर हमने कट कर लिया है। इस तरीके से जो है हम प्लेट्स लगा के बॉडी में अटैच कर लेंगे, ये हमारे बॉडी में अटैच हो जाएगा। किस तरह से करेंगे वो मैं आपको इसमें वीडियो में पूरी बताऊंगी डिटेल में। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा फैब्रिक था ये फुल फ्लेयर है, काफ़ी फ्लेयर में मैंने इसको लिया है। अब जो हमारा दूसरा वाला पोर्शन है उसे भी हमको जो है इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। डबल फोल्ड करने के बाद आपको इस तरीके से देखिए जो हमने आलिया कट किया हुआ था इस तरीके से आपको इस पर निशान लगानी है फ्लेयर के लिए। तो यहाँ देखिए यहाँ पर जो है मैंने इसको ये देखिए यहाँ पे हमने चार इंच की यहाँ पर गहराई दी हुई है, तो आपको यहाँ से चार इंच माइनस करना है, खुली साइड से चार इंच, और इस तरीके से आपको पहले निशान लगा देना है। निशान लगा के आपको इसे कट कर देना है। ये हमारा फ्रंट पार्ट का घेर हो गया। ये इस तरीके से हमने फ्रंट पार्ट के भी फ्लेयर को कट कर लिया। ये देखिए ये जो है हमारी प्लेट्स बन के ये हमारे फ्रंट के पार्ट पर लग जाएगी इस तरीके से। चलिए अब स्टिच कर लेते हैं। तो ये हमने जो बैक पार्ट लिया था, बैक पार्ट को पहले हम लाइनिंग रख करके और इस तरीके से नेक लाइन पे सिलाई लगा लेंगे। सिलाई लगा के हम इसको पलट लेंगे। इस तरीके से आपको नेक लाइन पे पहले सिलाई लगा देनी है। एक पैर की छोटे छोटे कट्स देने हैं। कट्स देने के बाद आपको इसे जो है पलट देना है। तो ये हमारा नेकलाइन जो है वो तैयार हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा ये नेकलाइन तैयार हो गया है। अब नीचे से भी हम इसको अटैच कर देंगे ताकि हमारा फैब्रिक जो है वो इधर उधर हिले नहीं। तो इस तरीके से हम पहले इसको अटैच करके सिलाई लगा देंगे।
अब हम इसमें प्लेट्स का निशान लगा देंगे। जो बैक साइड होती है, शोल्डर के ठीक सेंटर में हमको पाँच इंच लेंथ की प्लेट्स लगानी होती है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं आपको दिखाती हूँ, ये शोल्डर के ठीक सेंटर में हमने यहाँ पे प्लेट का निशान लगा लेना है और इसको हम स्टिच कर लेंगे इस तरीके से। दोनों साइड हमको ये स्टिच कर देना है। अभी हमारा बैक पार्ट तैयार हो गया। अब हम फ्रंट पार्ट को तैयार कर लेते हैं। तो फ्रंट पार्ट को तैयार करना भी सेम इसी प्रोसेस से है। आपको जो है इस तरीके से जो है तीनों साइड सिलाई लगानी है। यहाँ पर देखिए, आपको नेक लाइन से नीचे तक पूरी सिलाई लगानी है इस तरीके से। जो भी हमारा शेप बन रहा है उस तरह से इसको सिलाई लगा देना है। तो ये हमारा तैयार हो गया एक साइड का। दूसरी साइड में हमको सेम प्रोसेस करना है। यहाँ पे हमने इसको सिलाई लगा देना है। अब हम इसको पलट लेंगे। डेकोरेशन के लिए मैंने एक लेस लिया हुआ है, उससे हम जो है इसे डेकोरेट करेंगे। तो आप भी किसी भी, अगर आप डेकोरेट करना चाहते हैं तो कोई अच्छी सी लेस यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इस पर बैठे सिलाई लगाऊंगी। बैठे सिलाई लगाने के बाद ये थोड़ा सा अच्छे से सेट हो जाता है, तो फिर लेस भी जो है हमारी इजीली जो है सेट हो जाती है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है हमने इसको दोनों पल्ले तैयार कर लिए हैं। अब हम इस पे लेस लगा लेंगे। तो ये जो है हमने लेस लिया हुआ है, इस लेस को हमें इस तरीके से जो है लगा देना है चारों ओर सिलाई लगाते हुए। यहाँ देखिए इस तरीके से अच्छे से कॉर्नर बनाते हुए आपको जो है इसको स्टिच कर लेना है। यहाँ देखिए ये जो है हमने दोनों पार्ट पे लेस लगा के स्टिच कर लिया है। अब एक छोटा सा कपड़ा लेंगे जिसको हम अटैच करेंगे इसके ऊपर। तो हमने इसको पहले सिलाई लगा देनी है। ये हम दोनों पल्लों को ज्वाइंट करने के लिए इस फैब्रिक को ले रहे हैं और इस तरीके से हमको इस फैब्रिक के ऊपर इसको लगा के दोनों को अटैच कर देना है। ये देखिए हमारा दोनों फैब्रिक लग के अटैच हो गया है। अभी हमारा फ्रंट पार्ट भी तैयार हो गया है और हमारा यहाँ पे देखिए बैक फ्रंट दोनों तैयार हो गया। अब हम फ्लेयर को अटैच कर लेंगे। तो फ्लेयर को अटैच करने के लिए सबसे पहले हम बैक पार्ट के फ्लेयर को बनाएंगे। तो यहाँ पे हमने बैक पार्ट के फ्लेयर को सुई धागे की हेल्प से जो है ना छोटे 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 कच्ची सिलाई लगानी है। इस तरह से आपको इसकी चुन्नटें तैयार करनी है ये हमारी चुन्नटें तैयार हो गई। अब हमको इसको बॉडी के ऊपर इस तरह से लगा के सिलाई लगा देना है। तो ये देखिए यहाँ पे हमने इसको तैयार कर लिया। फ्रंट पार्ट को देखिए कुछ इस तरीके से हमने प्लेट्स लगानी है और अटैच करना है। फिर हम इस पर फिटिंग का निशान लगा लेंगे। फिटिंग का निशान लगाने के बाद आपको जो है इसे स्टिच कर देना है। ये देखिए यहाँ जो है हमारा ये पोर्शन, तो अब हमने इसको फिटिंग लगा करके स्टिच कर दिया है। नीचे का पोर्शन आपका थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा तो आपको उसे कट करके बराबर कर लेना है। बराबर करने के बाद आपको इसको जो है किनारी से फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद ये कैसा तैयार होगा वो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे जो हमने नीचे से किनारे को कट कर लेना है और पतला मोड़ के सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पे हमने इसको सिलाई लगा दी। अब जो हमारी स्लीव्स है इस पर हम बॉर्डर को अटैच कर लेना है। तो ये रहा हमारा बॉर्डर। हमें क्या करना है, बॉर्डर को नीचे की साइड से इस तरीके से रखते हुए सिलाई लगानी है और ऊपर की तरफ इसे फोल्ड कर देना है। तो यहाँ पर देखिए ये जो है हमने स्लीव्स को भी अटैच कर दिया। अब ये हमारी kurti कुछ इस तरीके की बन के रेडी हुई है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और बहुत बहुत धन्यवाद आपका।